ओके, नेक्स्ट चैप्टर है chapter number three, essential equipments and reagents for veterinary diagnostic microbiology laboratory. तो क्या क्या Equipments होना चाहिए, क्या क्या Reagents होना चाहिए एक माइक्रोबायोलॉजिकल लेबोरेटरी के लिए। सबसे पहले रूम होना चाहिए। रूम के अंदर क्या क्या आइटम्स होना चाहिए, वहाँ लाइट होना चाहिए, वहाँ वॉशेबल फ्लोर होना चाहिए, वहाँ लिमिटेड ट्रैफिक होना चाहिए, ज़्यादा लोगों का आना जाना नहीं होना चाहिए। इसके अलावा वहाँ ऐसी स्मूथ बेंचेस होना चाहिए जिसमें जो कि इम्परवियस सरफेस वाली हो और जिसमें कोई भी मटेरियल हो तो उसका अपन डिसइंफेक्शन आराम से कर सकें। इसके अलावा सिंक होना चाहिए जो कि फुट ऑपरेटेड हो और एल्बो ऑपरेटेड हो और उसमें लिक्विड डिसइनफेक्टेंट लगा हो, ऐसा डिस्पेंसर हो और वहाँ पर टॉवेल लगा हो। एक gas connection, electrics electricity supply होना चाहिए, गैस कनेक्शन होना चाहिए और एक इंक्यूबेटर होना चाहिए उसमें और एक फ्रिज होना चाहिए। इसके अलावा जब रूम की रिक्वायरमेंट हो जाती है तो नेक्स्ट रिक्वायरमेंट आती है कि सैंपल कलेक्शन के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होना चाहिए। तो छोटे मोटे बहुत सारे आइटम्स हैं हमारे पास, जैसे postmortem knife, scalpel, forceps, scissor, small hacksaw for bone specimen, sterile cork screw capped disposable containers, sterile plain swabs, ठीक है। इसके बाद कुछ ट्रांसपोर्ट मीडिया है जैसे कि एमिस ट्रांसपोर्ट मीडियम, ये यूज़ होता है, ये इम्पोर्टेंट है। तो जो एमिस ट्रांसपोर्ट मीडियम है ये टेलोरेला इक्विजेनिटलिस बैक्टीरिया को आइसोलेट करने में यूज़ होता है और इसमें चारकोल मिक्स होता है ताकि वो एब्जॉर्बेंट का काम करता है। टेलोरेला इक्विजेनिटलिस बैक्टीरिया से एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है जिससे कि कंटेजियस इक्वाइन मेट्राइटिस डिसीज़ होती है, ठीक है। आगे चलते हैं, प्लास्टिक बैग होना चाहिए विथ वाटर प्रूफ, एक मार्टर मार्कर होना चाहिए जिससे हम मार्किंग का काम कर सकें। इसके अलावा हमारे पास एक वुडन टंग डिस्पेंसर होना चाहिए जो कि स्क्रैपिंग ऑफ म्यूकोसल सरफेस में यूज़ होता है और कुछ फीकल सैंपल मटेरियल वगैरह उठाने के लिए भी इसकी ज़रूरत पड़ती है। इसको हम ऑटोक्लेविंग कर सकें ऐसे हमारे पास टंग डिस्पेंसर होना चाहिए। Polystyrene containers, coolant pads, unbreakable container for transport samples. तो जितना भी ट्रांसपोर्टेशन हम करेंगे सैंपल्स का, उसके लिए हमें कूलेंट की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि हमें फोर डिग्री टेम्परेचर पे आ, हमें ट्रांसपोर्टेशन करना है। रिक्वायरमेंट फॉर स्टेनिंग टेक्निक्स, अब स्टेनिंग करने के लिए देखिए हमें बंसन बर्नर होना चाहिए ताकि हम जैसे मॉडिफाइड जिल नेल्सन है, जिल नेल्सन है, आ, तो इनका हम आ, जो स्टेनिंग करेंगे उसके लिए बंसन बर्नर होना चाहिए, गैस सप्लाई होना चाहिए। इसके बाद ग्लास माइक्रोस्कोप स्लाइड्स मतलब ग्लास स्लाइड्स होना चाहिए, कवर स्लिप्स वगैरह होना चाहिए, ठीक है। फिर container with seventy percent ethanol होना चाहिए और स्कैल्पल, सीजर्स, फोर्सेप्स वगैरह होना चाहिए। तो एक ऐसा कंटेनर होता है जिसमें हम ये सारे इंस्ट्रूमेंट्स रख सकें, तो जिसमें seventy percent ethanol एल्को इथाइल अल्कोहल हो, ऐसा एक कंटेनर हो जिसमें हम ये सारे इंस्ट्रूमेंट को डिसइनफेक्टेड डिसइनफेक्टेंट का यूज़ करके डिसइनफेक्ट कर सकें। आ, एक डिस्कार्ड जार होना चाहिए जिसमें हम ये इंस्ट्रूमेंट वगैरह जो है स्टेन स्टैंड स्मेयर है इसको डिस्कार्ड कर सकें। नाइक्रोम लूप्स वगैरह होना चाहिए स्ट्रेट वायर वाले, सिंक है, स्टेनिंग रैक है। अब ग्राम स्टेनिंग करेंगे तो ग्राम स्टेनिंग की किट होना चाहिए, डाई होना चाहिए उसके, ये सब हमें देखना पड़ेगा। इसके अलावा सिलेंडर्स वगैरह होना चाहिए, ग्रेजुएटेड सिलेंडर जो वन लीटर के, हंड्रेड एम एल के, ग्लास फनल्स, बीकर्स, ठीक है। इसके अलावा ऑयल इमर्शन होना चाहिए, एक best good micro good quality microscope होना चाहिए। तो आ, ये ध्यान रखना है हमें कि जो हेमेटोलॉजिकल वर्क होता है आ, और जो हिस्टोपैथोलॉजिकल वर्क होता है, इससे भी ज़्यादा गुड क्वालिटी का जो माइक्रोलॉजिकल वर्क होता है, क्योंकि इसमें हम माइक्रोब्स देखते हैं, तो माइक्रोस्कोप ऐसा होना चाहिए जो for the micro microbiological work work के लिए बेस्ट क्वालिटी का हो, ठीक है। क्योंकि इसमें एक डायग्राम बताया है कि आप जब एरिथ्रोसाइट देखते हैं तो बेसिकली हम हेमेटोलॉजिकल वर्क कर रहे हैं, तो एरिथ्रोसाइट का साइज़ देखिए आप कितना बड़ा है, एक एरिथ्रोसाइट का साइज़ इतना बड़ा है। और इसी के कंपैरिजन में हम देखते हैं तो जो स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया है उससे भी छोटा ब्रुसेला बैक्टीरिया है, उससे भी छोटा क्लेमाइडिया का बैक्टीरिया है, और इससे भी छोटा हम इधर आए तो हमारा ये पॉक्स वायरस इससे भी छोटा है, पॉक्स से भी छोटा हमारा एडिनो वायरस है और एडिनो वायरस से भी छोटा पार्वो वायरस है। तो देखो कितना स्मॉल साइज़ है। तो इसमें स्पेसिफिकेशन है कि आरबीसी का जो वायरस होता है वो टेन माइक्रोमीटर की जो साइज़ है उसमें देखा जा सकता है और ये लाइट माइक्रोस्कोप में देखा जा सकता है। टेन माइक्रोमीटर से भी छोटा वन माइक्रोमीटर है स्टेफाइलोकोकस, ब्रुसेला और क्लेमाइडिया, और वन माइक्रोमीटर से भी स्मॉलेस्ट होते हैं हंड्रेड नैनोमीटर। तो हंड्रेड नैनोमीटर में आप ये देखेंगे कि जो पॉक्स वायरस है ये लार्जेस्ट वायरस है, इससे भी छोटा एडिनो है, इससे भी छोटा पार्वो है। तो जो पार्वो का साइज़ है वो पार्वो और सर्को ये सबसे स्मॉलेस्ट वायरस है। तो ये जो है ओवरऑल साइज़ कंसिडर करें विथ द आरबीसी, तो हम देखेंगे कि आरबीसी से भी इस वेरी स्मॉल साइज़ पार्वो वायरस का है। तो हमारे पास में बेस्ट माइक्रोस्कोप होना चाहिए। माइक्रोस्कोप के बाद में ऑयल इमर्शन होना चाहिए। तो माइक्रोस्कोप के अलावा हमारे पास इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप वगैरह भी होना चाहिए, तो for the visualization of virus. अब आते हैं requirement for isolation and identification of bacterial pathogen. Bacterial pathogen को आइसोलेट करने के लिए हमारे पास में रेफ्रिजरेटर होना चाहिए जिसमें मीडिया हो, Reagents हो, स्पेसिमेंट्स हो, स्मॉल इंक्यूबेटर हो जिसका टेम्परेचर थर्टी सेवन डिग्री हो, लेकिन उसको हम सेट कर सकें मिनिमम और मैक्सिमम थर्मामीटर से। उसके अंदर ही एक थर्मामीटर भी होना चाहिए, एक स्मॉल ऑटोक्लेव मशीन होना चाहिए जिसमें प्रेशर गॉज लगा हो, सेफ्टी वॉल्व हो, और उसका टेम्परेचर जो है हम 121 डिग्री सेंटीग्रेड तक सेट कर सकें। उसमें प्रेशर गॉज होगा तो 15 पास्कल तक का टेम्परेचर हम प्रेशर हम सेट कर सकेंगे। इसके बाद एक वेइंग बैलेंस होना चाहिए, और वेइंग बैलेंस की एक्यूरेसी ऐसी होना चाहिए कि जो लास्ट फर्स्ट डेसिमल है, मतलब point one, point one gram तक वो इजीली वेइंग कर ले। हमारे पास एक वाटर बाथ होना चाहिए जिसका टेम्परेचर हम 50 से 54 टेम्परेचर तक भी हम उसको यूज़ कर सकें। एक हॉट प्लेट होती है, हॉट प्लेट होना चाहिए, मैग्नेटिक स्टीरर होना चाहिए। मैग्नेटिक स्टीरर का यूज़ ये है कि जो मीडिया वगैरह रहते हैं ना, उसको हम हॉट प्लेट पे रख के हॉट कर सकते हैं और मैग्नेटिक स्टीरर से मीडिया को डिज़ोल्व कर सकते हैं इजीली। और इसके ऊपर गॉज लगाने की गॉज होना चाहिए। इसके अलावा बंसन बर्नर होना चाहिए, स्टेराइल पेट्री डिश होना चाहिए। पेट्री डिश जो है ये इसका एग्जैक्ट मेज़र होता है, ये होता है नाइन्टी एम एम के सर्कल के, नाइन्टी एम एम वाले। इसके बाद में आगे चलते हैं। आ, हमारे पास सेवेंटी परसेंट इथेनॉल होना चाहिए, फोरसेप होना चाहिए, डिसइनफेक्टेंट जो कंटेनर है डिस्कार्ड कंटेनर होना चाहिए, इनोकुलेटिंग लूप होना चाहिए, नाइक्रोम लूप्स वगैरह, ठीक है। तो अब इसमें इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, काम का ये है जैसे कॉटन वूल जो है दो टाइप के यूज़ होते हैं, एक एब्जॉर्बेंट यूज़ होता है, एक नॉन एब्जॉर्बेंट यूज़ होता है। तो एब्जॉर्बेंट का यूज़ वहाँ होता है जब हमें कोई मटेरियल को वाइप करना हो बेंचेस से, और नॉन एब्जॉर्बेंट का यूज़ वहाँ है जहाँ हम इसका प्लग बना के हम किसी कल्चर मीडिया वगैरह का ऊपर जो फ्लास्क होता है उसके मुँह को बंद कर सकें। तो इसके लिए हमें प्लगिंग के लिए ज़रूरी पड़ता है नॉन एब्जॉर्बेंट, और वाइपनिंग के लिए एब्जॉर्बेंट, ये ध्यान रखना है। हमारे पास टेस्ट ट्यूब्स होना चाहिए पायरेक्स की टेन एम एम वाली, टेन एम एल जिसमें आ जाए, रैक होना चाहिए। इसके बाद हमारे पास डिहाइड्रेटेड कल्चर मीडिया होना चाहिए, ब्लड अगार प्लेट्स होना चाहिए। ब्लड अगार प्लेट्स के लिए हमें ग्लास बीट्स की ज़रूरत पड़ती है और ये ग्लास ग्लास बीट्स का साइज़ होता है थ्री एम एम, ये ध्यान रखना है। इसके अलावा पायरेक्स के फ्लास्क होना चाहिए, जैसे फाइव हंड्रेड एम एल के वन से टू लीटर वॉल्यूम वाले। ग्रेजुएटेड सिलेंडर हंड्रेड एम एल से वन लीटर वाले होना चाहिए। अब कल्चर करने के लिए हम हमारे पास में एनरोबिक एंड कार्बन डाइऑक्साइड जार्स होना चाहिए। तो इस टाइप के कुछ गैस पैक आते हैं और इसके अलावा ये कैंडल जार है देखिए, तो ये गैस पैक वाले एनरोबिक जार हैं, ये कैंडल जार है। तो कैंडल जार की ज़रूरत इसलिए होती है क्योंकि जो कैप्नोफिलिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जिनको जो कार्बन डाइऑक्साइड लविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनको ग्रो कर सकें, एनरोबिक चैम्बर्स की ज़रूरत इसलिए होती है जिसमें ऐसे बैक्टीरिया जिनका जो ऑक्सीजन लविंग नहीं है उनको ग्रो करना है, जो in absence of oxygen grow हो जाते हैं, तो उनको ग्रो करने के लिए हमें इसकी ज़रूरत पड़ती है एनरोबिक चैम्बर्स की। इसके अलावा स्क्वीजिंग बॉटल्स होना चाहिए, प्लास्टिक स्क्वीजिंग बॉटल्स। उसके अलावा डिस्पोजल बीन्स, प्लास्टिक रैक्स ये होना चाहिए। एक ही आता है एपीआई आइडेंटिफिकेशन स्ट्रिप, ये स्ट्रिप्स होती हैं और इससे हम जो बायोकेमिकल एनालिसिस होता है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का वो कर पाते हैं। तो एपीआई आइडेंटिफिकेशन स्ट्रिप्स होना चाहिए। तो इतना हमारे पास रिक्वायरमेंट होना चाहिए। इसके बाद आते हैं the disposal of culture plates and pathological materials. जितना भी कल्चर मटेरियल है हमने कल्चर किया, ये कल्चर कहीं ना कहीं जो है बहुत ज़्यादा डेंजरस हो सकता है, इसलिए कल्चर प्लेट्स को डिस्कार्ड करना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए हमारे पास में ऑटोक्लेवेबल बैग्स में रख के हम ऑटोक्लेव होना चाहिए जिससे हम ऑटोक्लेविंग कर सकें। इसके अलावा कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको जिसका इंसिनरेशन करना है तो इंसिनरेटर होना चाहिए। और यदि और भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको हमको डिसइनफेक्टेंट डिसइनफेक्टेंट्स के अंदर 48 आवर्स तक रखना है, तो इस टाइप के हमारे पास में बड़े-बड़े कंटेनर होना चाहिए जिसमें हम 48 आवर्स तक डिसइनफेक्टेंट के अंदर मटेरियल को रख के डिस्कार्ड कर सकें। तो अल्टीमेटली जो मटेरियल है that containing pathogenic organisms should not leave the laboratory until they have been sterilized. जब तक प्रॉपरली पूरा मटेरियल स्टरलाइज नहीं हो जाता तब तक ऐसा कोई भी मटेरियल लेबोरेटरी के बाहर नहीं भेजना चाहिए। Okay, so thanks for watching this video. This is the chapter number 3. Now coming to chapter number 4.